संघ प्रमुख mohan bhagwat अब से कुछ ही क्षणों के बाद भागलपुर मेही आश्रम पहुँचने वाले हैं। हम आपको ये सीधी तस्वीर दिखा रहे हैं कि महर्षि मेही आश्रम में सदगुरु निवास स्थान का वह लोकार्पण लोकार्पण करेंगे। उसके बाद जो पौराणिक जो गुफा है यहाँ उसका उसका अवलोकन करेंगे। साथ ही साथ उसके बाद बौद्धिक यानी जो उन लोगों का जो बैठक होता है लोगों लोगों को वो संबोधित करेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि पुलिस मुख्यालय ने संघ प्रमुख को यहाँ पर खतरा बताया था। इसके बाद भागलपुर पुलिस अलर्ट हुई है और संघ प्रमुख को आईएसआई, माओवादियों और कट्टरपंथियों से खतरा बताया गया था। हम आपको यह सीधी तस्वीर दिखा रहे हैं, यह कुप्पा घाट की तस्वीर है जहाँ पर जिला प्रशासन के द्वारा कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई है। लगातार भागलपुर पुलिस, सीआईटी की टीम, सीआईटी के कमांडो ये सभी लगे हुए हैं और जो यहाँ पर मेटल डिटेक्टर लगाया गया है। कोई भी व्यक्ति जो यहाँ पर प्रवेश कर रहे हैं उन्हें मेटल डिटेक्टर से होकर गुजरना पड़ता है। सारी जो सामान है, लगेज है, उस उसको यहाँ पर खंगाला जाता है। पूरी तरह से उसका चेक करने के बाद ही उसको अंदर आने दिया जा रहा है। लगातार जो यहाँ पर कार्यक्रम है उसको लेकर लोग दूर दूर से आ रहे हैं, उसको लेकर पास यहाँ पर निर्गत किया गया है। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि कल और आज लगातार दो दिनों तक यहाँ पर जो कुप्पा घाट है, जो दर्शनीय स्थल है, जहाँ पर लगातार श्रद्धालु आते हैं, उसको तब तक बंद कर दिया गया है। लेकिन जो व्यवस्था है, हम फिर से एक बार आपको दिखाना चाहते हैं कि यह कुप्पा घाट प्रवेश करने का मुख्य दरवाज़ा है, जिसको पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। साथ ही साथ जो पुलिस बल के जवान हैं, जो सीआईटी की टीम है, वह लगातार लोगों पर निगरानी कर रही है। साथ ही साथ यहाँ पर सीसीटीवी भी लगाए गए हैं, जो लोग, जो श्रद्धालु जो बाहर से आ रहे हैं, जो इस कार्यक्रम में शरीक होने के लिए आ रहे हैं, उसको बारीकी से जांच किया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पर अंदर प्रवेश कराया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि कुप्पा घाट को दुल्हन के तरह सजाया गया। हम आपको यह सीधी तस्वीर भागलपुर कुप्पा घाट से दिखा रहे हैं, जहां महर्षि मेही आश्रम में जो सदगुरु निवास स्थान है उसका आज संघ प्रमुख mohan bhagwat उद्घाटन करने वाले हैं। और जो समाचार क्षण के सामने आ रही है कि वह भागलपुर के नवगछिया रेलवे स्टेशन पर उतर चुके हैं और राजधानी एक्सप्रेस से उनका जो वे यहाँ पर नौगछिया उतर चुके हैं और अब से कुछ ही देर में उनका काफिला संतमत मेही आश्रम यानी भागलपुर के कुप्पा घाट पहुंचेगा। उसके बाद जो कार्यक्रम यहाँ पर बनाए गए हैं, सबसे पहले वो संतमत ये जो नया भवन बनाया गया है, भवन का लोकार्पण करेंगे। उसके बाद जो गुफा है, गुफा का भी अवलोकन करेंगे। उसके बाद लोगों के साथ जो बौद्धिक है, जो उनका लोगों के बीच उन वे अपने वक्तव्य को रखेंगे और लगभग चार घंटा कुप्पा घाट में बिताने के बाद उसके बाद वे आगे के कार्यक्रम में यहाँ से प्रस्थान कर जाएंगे। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन संजय के साथ।